हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम बात कर रहे हैं BITSAT 2024 के फर्स्ट अटेम्प्ट से पहले लास्ट थ्री डेज में क्या होनी चाहिए हमारी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी, किस तरीके से हमें चीजों को रिवाइज करना है, हम इसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। इसलिए वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर के एंड तक के पूरा देखिएगा, जिससे कि आप कोई भी इंपॉर्टेंट चीज को मिस ना कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें फॉर रेगुलर अपडेट। तो यहाँ पे जैसा कि हम देख सकते हैं कि बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो ड्रीम है, ड्रीम डेस्टिनेशन है BITS Pilani, तो इसके लिए आप काफी टाइम से मेहनत कर रहे हैं और अब जो है आपकी परीक्षा की घड़ी आ चुकी है। लास्ट के थ्री डेज काफी क्रिटिकल रहेंगे। यहाँ पे हम जो अपना रिवीजन करेंगे, किस तरीके से हम प्रैक्टिस करेंगे, ये काफी डिफरेंस क्रिएट कर सकता है और ये इवन जो है हमारे 20 से 30 मार्क्स को भी बूस्ट करने में हेल्प कर सकता है। तो हम उन चीजों के बारे में बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले एक जरूरी बात, अगर आप अपनी BITSAT की प्रिपरेशन को बूस्ट करना चाहते हैं फॉर द सेकंड अटेम्प्ट, तो आप हमारे BITSAT crash course Prachand batch को चेकआउट कर सकते हैं। इसमें आपको BITSAT के रिलेटेड सभी रेलेवेंट स्टडी रिसोर्सेस मिल जाते हैं, जैसे कि recorded video lectures, DPPs, question bank, short notes, mock test series और लाइव सेशंस, जो कि आपकी प्रिपरेशन को बूस्ट करने में काफी ज्यादा हेल्पफुल है। इन सभी की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो वहां पे आप जाकर के देख सकते हैं। वहीं पर ही अगर आप लॉजिकल रीजनिंग और इंग्लिश के लिए चाहते हैं अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट करना, तो आप हमारे LR and English rankers batch को भी देख सकते हैं। इसकी भी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर आप लास्ट मोमेंट में मॉक टेस्ट की अच्छे से प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारे सेट ऑफ 20 को भी देख सकते हैं, ये भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सबसे जरूरी चीज जो हमें लास्ट के थ्री डेज में ध्यान में रखने की जरूरत है वो है कि हमें पूरे के पूरे सिलेबस को रिवाइज करना है, क्विकली रिवाइज करना है और यहाँ पे हमें हमारे शॉर्ट नोट्स की हेल्प लेनी है, क्योंकि जो शॉर्ट नोट्स हमने अभी तक के क्रिएट किए हैं वही हमारे को अपने पूरे सिलेबस को रिवाइज करने में फटाफट हेल्प करेंगे। अगर हम जो है बुक खोल करके बैठेंगे तो बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा और डेफिनेटली उसको खोलने का टाइम भी नहीं है, इसलिए शॉर्ट नोट्स हमें यहाँ पर प्रेफर करने हैं। जो सेकेंड चीज का हमें ख्याल रखना है वो है कि अगर कोई टॉपिक्स जो हमारा वीक है या जो थोड़ा सा ज्यादा टाइम कंज्यूम कर रहा है, तो उसके लिए आप जो है मैक्सिमम 20 से 30 मिनट्स के जो वन शॉट लेक्चर्स है, जहां पे मेन मेन और मेजर पॉइंट्स कवर किए गए उनको आप देख सकते हो। और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि सबसे पहले प्रायोरिटी जो आपके वीक टॉपिक्स है उनको दीजिएगा और उसके बाद में जो आपके स्ट्रॉन्ग टॉपिक्स है उनको आप देख सकते हो। फिर यहाँ पे सबसे जरूरी चीज है कि सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स और फॉर्मुलेज आपको रिवाइज करके जाने। ध्यान रखिएगा कि कुछ भी छोड़ करके मत जाइए, क्योंकि BITSAT जो है टोटली अनप्रेडिक्टेबल पेपर होता है, लेकिन आपका जो है थोड़ा सा रिलेटिवली इजियर पेपर होता है। तो यहाँ पे आपको कई फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस भी देखने को मिल जाते हैं, जहां पे आपको डायरेक्ट एप्लीकेशन देखने को मिलता है कॉन्सेप्ट्स और फॉर्मुलेज का। इसलिए सभी कॉन्सेप्ट्स और फॉर्मुलेज को कवर करके जाइएगा, जिससे कि आप कोई भी क्वेश्चन अगर आपका सिंपल क्वेश्चन बनेगा तो आप जो है उसको इजीली क्रैक कर पाओ। अब जो एक इंपॉर्टेंट चीज जो स्टूडेंट्स हमेशा इग्नोर करते हैं वो है लॉजिकल रीजनिंग और इंग्लिश सेक्शन।
तो यहाँ पे वो सोचते हैं कि हमने JEE में जो है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स है LR and English का क्या करना है। तो यहाँ पे बिल्कुल भी इसको इग्नोर नहीं करके जाना है। ध्यान रखिएगा 90 मार्क्स का वेटेज कैरी करता है और सबसे जरूरी चीज है कि काफी स्कोरिंग सेक्शन है, तो डेफिनेटली आपको इसको अच्छे तरीके से यहाँ पर प्रैक्टिस करके जाना है। जिस जितनी भी आपने प्रैक्टिस की है इसको जो है फटाफट से आपको रिव्यू करना है। इंग्लिश में अगर आपको लग रहा है कि कुछ आपके ग्रामर के रूल्स है तो उनको आपको एक बार अच्छे से देख लेना है। साथ ही साथ अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ वर्ड्स वगैरह है तो उनको भी आपको प्रॉपरली देख करके जाना है। वैसे हम जो है अपने चैनल पर लगातार वर्ड्स से रिलेटेड सीरीज ला रहे हैं, तो इसकी जो प्लेलिस्ट है हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अटैच कर देंगे। और जो ये सीरीज है वोकैबुलरी सीरीज, ये आपको सिनोनिम्स, एनोनिम्स और वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन जैसे प्रॉब्लम्स को भी इजीली क्रैक करने में हेल्पफुल रहेगी, तो आप उसको भी देख सकते हो। तो इस तरीके से हमें LR and English को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। इसके बाद में जो सबसे जरूरी चीज हो जाती है वो है मॉक टेस्ट लगाना। आखिरी दिन दिनों में हम आखिर कर क्या सकते हैं, तो यहाँ पे हम एक से दो मॉक टेस्ट लगा सकते हैं। इससे हमें अंदाजा लग जाएगा कि अभी हम कहाँ स्टैंड कर रहे हैं और यहाँ से हमें क्या स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट की जरूरत है, कौन से एरियाज पे हमें यहाँ पे अभी लास्ट दिनों में फोकस करने की जरूरत है। तो हमें टेस्ट लगाने हैं, इनको प्रॉपरली एनालाइज करना है और अपनी मिस्टेक्स पर हमें वर्क करना है। तो ये जरूरी चीज है। इसी के साथ में जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि हमें बिल्कुल भी गिव अप नहीं करना है। यहाँ पे हमें अपने ऊपर डर को हावी नहीं होने देना है कि क्या हम पेपर में किस तरीके से कर पाएंगे। अरे आपको अपने ऊपर पूरा भरोसा रखना है, पूरा विश्वास रखना है कि जिस संकल्प के साथ में आपने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट की थी आप उसे जरूर पूरा करेंगे। डेफिनेटली अच्छा करोगे, ये बात का अपने आप को पूरा विश्वास दिलाइए और आखिरी के तीन दिनों में अच्छे से मेहनत कीजिए जिससे कि आप BITSAT फर्स्ट अटेम्प्ट में बेहतर कर पाओ। एक बात याद रखना कि BITSAT फर्स्ट अटेम्प्ट में आपको अपना हंड्रेड परसेंट दे करके आना है, जितना हो सके आपको अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दे करके आना है। ये नहीं सोचना है कि मेरा सेकंड अटेम्प्ट मैं उसमें कर लूंगा। सेकंड अटेम्प्ट आपके फर्स्ट अटेम्प्ट को बेटर करने के लिए होता है, इसलिए अपना पूरा बेस्ट जो है कोशिश कीजिए, बेस्ट एफर्ट्स आप अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में लगा करके आइए। उम्मीद करते हैं कि आज आपको काफी कुछ चीजें देखने को मिली होगी, सीखने को मिली होगी और ये चीजें अगर आपने प्रॉपरली फॉलो कर दी तो आप जो है अपने ड्रीम डेस्टिनेशन BITS Pilani तक भी पहुंच सकते हैं। ये राह और ये मंजिल बिल्कुल भी कठिन नहीं है। अगर आपने ठान लिया और मान लिया तो आप जरूर जो है इसे अपने सपने को पूरा कर सकते हो। बस आपको जो है खुद पर विश्वास रखना है और पूरे हौसलों के साथ में मेहनत करनी है। चलिए उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और अपनी BITSAT की प्रिपरेशन को बूस्ट करने के लिए आप हमारे क्रैश कोर्स को भी चेकआउट कर सकते हैं, जिसकी डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिलते हैं आप आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, thank you, God bless you.
S. After.